हेलो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं ये है राधा का घर और यहाँ अभी बाबा और सिद्धार्थ चुड़ैल के बारे में कुछ बातें कर रहे हैं। चलिए देखते हैं आज की कहानी में क्या होता है।
अरे सिद्धार्थ बेटा, तुम डरो मत, उस चुड़ैल को तो मैं यहाँ से निकाल कर ही रहूंगा। आप सब जितना डरोगे वो चुड़ैल तुम्हें उतना ही डराएगी, इसलिए डरना नहीं है, मेरे ऊपर बस भरोसा रखो। अरे हाँ हाँ बाबा, आपके ऊपर पूरा भरोसा है, आप ही तो हैं एक जो उसे भगा सकते हैं। आप कुछ ना कुछ करके जल्दी से उसे भगा दीजिए, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ। अरे हाँ हाँ, तुम चिंता मत करो, जो मैंने सामान मंगाया हो बस लेकर आ जाओ, ठीक है ना। मुझे बस दो मोमबत्ती ला कर दे दो, उसके बाद उस चुड़ैल को तो मैं यहाँ से भगा कर ही रहूंगा। अब देर मत करो, जल्दी से लेकर आओ। अरे अरे हाँ हाँ बाबा ठीक है। राधा राधा तुम्हें सुना ना, जल्दी से दो मोमबत्ती निकाल कर ले आओ बाबा के पास।
हाँ हाँ श्याम के पापा, मैं अभी लेकर आती हूँ, बस ये चुड़ैल यहाँ से भाग जाए, मेरे बच्चे बहुत ही डरे हुए हैं, मैं आती हूँ जल्दी से। अरे अरे राधा आंटी मत जाइए ना हमें छोड़कर, मुझे डर लग रहा है। और फिर चुड़ैल पीछे से आकर सोनम को खींचने लगती है। आ, आ, राधा आंटी, राधा आंटी मुझे बचाइए, देखिए अरे कौन खींच रहा है मुझे, छोड़ो छोड़ो, अरे कौन है, अरे आ, अरे तो चुड़ैल है। और फिर चुड़ैल वहां से गायब हो जाती है। अरे अरे श्याम देखा ना, वो चुड़ैल ही थी, वो हमारे पीछे पड़ी है, यहाँ पर रहना खतरे से खाली नहीं है, चलो चलो चलते हैं। और फिर श्याम वहां से डरते हुए भागने लगता है। अरे बच्चों क्या हुआ, तुम इतने डरे हुए क्यों हो, क्या हो गया आखिर? अरे राधा आंटी वो चुड़ैल मुझे खींच रही थी, वो चुड़ैल वहीं पर थी, हमें बचा लीजिए ना। <laughs> अरे अरे सोनम तुम चिंता मत करो, ठीक है ना, मैं हूँ यहाँ पर, तुम सबको कुछ नहीं होगा। चलो जाती हूँ। बाबा जल्दी कुछ कीजिए।
लगता है उस चुड़ैल को तुम सबसे कुछ ना कुछ चाहिए तभी वो तुम्हारे पास आई है। लगता है वो बहुत ही ज्यादा शक्तिशाली है, मुझे कुछ करना पड़ेगा। चलो मैं जल्दी से शुरू करता हूँ अपना मंत्र।
और यहाँ पर बाबा मंत्र शुरू करने लगते हैं।
अच्छा ठीक है, सब यहाँ से दूर हट जाओ, ठीक है ना। अब उस चुड़ैल को मैं यहाँ से भगा कर ही रहूंगा। ए चुड़ैल, तू जो कोई भी है जहाँ भी है जल्दी से सामने आ जा, और तू यहाँ पर क्यों आई है? लगता है ऐसे नहीं मानेगी, चलो देखता हूँ कहाँ पर है तू, जल्दी आ।
और यहाँ बाबा के मंत्र शुरू करते ही चुड़ैल को कुछ होने लगता है।
आखिर तू इन मासूमों के पीछे क्यों पड़ी है, जल्दी बता, तेरा क्या इरादा है, यहाँ पर किस लिए आई है? छोड़ दे इन लोगों को, ये लोग बहुत ही अच्छे लोग हैं, चली जा यहाँ से, चली जा, वरना मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा, भाग जा यहाँ से।
और यहाँ चुड़ैल को बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ जाता है और वो यहाँ पर सब चीजें हिलाने लगती है। अरे अरे ये सब क्या हो रहा है, अरे ये सारी चीजें हिल क्यों रही हैं? अरे लगता है चुड़ैल को गुस्सा आ गया है। अरे अब हम क्या करें, मुझे डर लग रहा है।
अरे अरे ये सब क्या हो रहा है? अरे चुड़ैल तो मेरे काबू से बाहर है, ये बहुत ही ज्यादा शक्तिशाली है, मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा लगता है।
और यहाँ पर सारी चीजें हिल हिल कर नीचे गिर रही होती हैं। अरे ये सब क्या हो रहा है, अरे जल्दी हमें कोई बचाओ। अरे श्याम के बाबा जल्दी कुछ कीजिए, मुझे बहुत ही डर लग रहा है।
अरे अरे हाँ राधा, मुझे भी तो डर लग रहा है। अरे सारे बच्चों को संभाल कर रखना, ठीक है ना?
अरे मम्मी मम्मी मुझे बचाइए, राधा आंटी देखिए ना सब चीज हिल रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है, मुझे डर लग रहा है।
ये सब तुम क्या कर रहे हो? रुक जाओ वरना मैं तुम सबको नहीं छोड़ूंगी। रुक जाओ तुम लोग, रुक जाओ।
अरे ये क्या लगता है, ये मेरे बस की बात नहीं है। अरे अब मैं क्या करूँ, लगता है ये चुड़ैल मुझे ना मार दे। चलो मुझे यहाँ से भागना पड़ेगा वरना इनके चक्कर में मैं भी नहीं बचूंगा। हाँ हाँ अब यही करना पड़ेगा, चलो मैं जाता हूँ यहाँ से।
और यहाँ पर लकड़ियाँ अपने आप ही हवा में उड़ने लगती हैं।
अरे चुड़ैल क्या कर रही है? अरे अरे ये क्या, ये तो चुड़ैल मेरे ऊपर लकड़ियाँ फेंक रही है। अरे लगता है अब मैं नहीं बचूंगा, मुझे यहाँ से भागना पड़ेगा, इनके चक्कर में मुझे नहीं मरना है।
अरे ये सब क्या हो रहा है, हमें छोड़ दो, हमने क्या बिगाड़ा है तुम्हारा, हमें माफ कर दो अगर हमने तुम्हें कुछ चोट पहुंचाया हो तो।
अरे ये लगता है चुड़ैल यहाँ से नहीं भागेगी, तुम सबको भी अपनी जान बचा के यहाँ से भागना ही पड़ेगा। मुझे माफ कर दो, मैं कुछ भी नहीं कर सकता हूँ। चलो जाता हूँ मैं जल्दी से। अरे अरे बाबा कहाँ पर जा रहे हैं आप, रुक जाइए रुक जाइए। अरे अरे ये क्या, ये बाबा तो भाग गए, लगता है बाबा ढोंगी था। अरे राधा अब हम क्या करेंगे, देखो ये तो भाग गए।
अरे हाँ श्याम के पापा मैंने देखा, अब हम क्या करें, मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। राधा आंटी अब हम नहीं बचेंगे, <laughs> हमें बचा लीजिए। और यहाँ पे श्याम और सोनम बहुत ही ज्यादा डर जाते हैं। अरे बच्चों तुम सब चिंता मत करो। और यहाँ चुड़ैल बहुत ज्यादा गुस्से में होती है।
अरे राधा मैं क्या बोल रहा हूँ, यहाँ पर रहना अब खतरे से खाली नहीं है, शायद हमें यहाँ से जाना पड़ेगा वरना ये चुड़ैल हमें नहीं छोड़ेगी। अरे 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 राधा तुम्हारे पीछे देखो, अरे नहीं देखो तुम्हारे पीछे।
अरे श्याम के बाबा मेरे पीछे क्या है, क्या बोल रहे हैं आप?
अरे राधा हट जाओ वहां से, हट जाओ।
अरे श्याम के पापा, आ, अरे ये चुड़ैल कहाँ से आ गई, जल्दी भागो बच्चों यहाँ से भागो यहाँ से। अरे राधा आंटी मेरे लिए रुकिए, ये चुड़ैल यहीं पर है। श्याम के बाबा बच्चों जल्दी यहाँ से भागो, यहाँ पर खतरा है, चलो भागो जल्दी से। अरे राधा आंटी मैं भी आ रही हूँ, चलो श्याम जल्दी चलो। <laughs> अरे श्याम के पापा आखिर हमने किसका क्या बिगाड़ा था जो ये आफत हमारे सर पे आ गई, अब हम क्या करेंगे, मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है।
अरे हाँ राधा मुझे भी तो नहीं।
और यहाँ पर सभी टेंशन में और डरे हुए बैठे हुए होते हैं।
अरे राधा हम एक काम करते हैं, यहाँ से चले जाते हैं, फिर जब सब ठीक हो जाएगा तो हम फिर से आ जाएंगे यहाँ पर।
और यहाँ पर चुड़ैल श्याम के पीछे बैठी हुई होती है और फिर अचानक से श्याम का पैर पकड़कर उसे अंदर खींचने लगती है। और यहाँ पर श्याम बहुत ज्यादा डर जाता है और जोर जोर से रोने लगता है। अरे अरे श्याम कहाँ पर गया? अरे अरे श्याम ये क्या हुआ? अरे श्याम के पापा जल्दी देखिए। अरे मेरा बेटा जल्दी बाहर निकलो श्याम। अरे ये चुड़ैल मेरे बेटे के पीछे क्यों पड़ी है आखिर? श्याम मेरा हाथ पकड़ो बेटा, रुको मैं अभी तुम्हें बाहर निकालती हूँ।
अरे अरे राधा जल्दी निकालो श्याम को, ये सब क्या हो रहा है?
अरे अरे श्याम जल्दी से बाहर निकलो। अरे राधा आंटी जल्दी से निकालिए श्याम को, वरना वो चुड़ैल मार देगी।
अरे श्याम बाहर आ जाओ बेटा। अरे ये सब क्या हो रहा है, चलो मेरे पास आ जाओ, मुझे माफ कर दो श्याम, मैंने तुम्हें अकेला छोड़ दिया था, मुझे माफ कर दो बेटा।
जो मेरा है मैं यहाँ से लेकर ही जाऊंगी, मैं अपने बच्चे को किसी को भी नहीं दूंगी।
और यहाँ पर श्याम और सोनम डर के मारे कांप रहे होते हैं।
श्याम टेंशन मत लो, हमें कुछ भी नहीं होगा। अरे श्याम के पापा देखिए ना मेरे बच्चे कैसे डर के बैठे हुए हैं, हमें कुछ ना कुछ करना ही पड़ेगा, कुछ सोचिए ना आप। <laughs> अरे राधा मैं क्या बोल सकता हूँ, हमें सच में यहाँ से जाना ही पड़ेगा, ये घर छोड़ना पड़ेगा, वरना वो हमें नहीं छोड़ेगी, यही एक रास्ता है।
अरे अरे श्याम के पापा आप इसे कैसे बोल सकते हैं, हम अपना घर नहीं छोड़ेंगे। इतने मेहनत से हम यहाँ पर एक एक ईंटा जोड़ के अपना घर बनाए हैं, हम इसे छोड़कर नहीं जाएंगे, कहीं भी, भी नहीं जाएंगे। मुझे जानना है कि इस चुड़ैल का हमने बिगाड़ा क्या है। अब मैं सब जानकारी रहूंगी, लेकिन अपना घर नहीं छोड़ूंगी। रुको श्याम के पापा मैं अभी आती हूँ। अरे चुड़ैल तुम कहाँ पर हो, मेरे सामने आखिर हमने क्या बिगाड़ा है तुम्हारा, तुम हमारे साथ ऐसा क्यों कर रही हो? हमें छोड़ दो, हमने कुछ भी नहीं किया है, हमें छोड़ दो। अगर मेरी कोई गलती है तो मैं मानने के लिए तैयार हूँ, लेकिन तुम आखिर बताओ तो हमारी गलती क्या है। और फिर तभी वहाँ पर चुड़ैल आ जाती है।
अरे राधा देखो ये तो उसकी ही आवाज है। अरे अरे पीछे हट जाओ सब, पीछे हट जाओ। अरे तुम हमारी फैमिली को कुछ नहीं कर सकती हो, चली जाओ यहाँ से। अरे राधा देखो तो आ गई यहाँ पर, अब हम क्या करेंगे?
अरे अरे श्याम के बाबा पीछे हट जाइए, मैं बात करती हूँ इससे, मैं पता लगा कर ही रहूँ कि आखिर इसे क्या चाहिए हमसे। बताओ चुड़ैल तुम्हें क्या चाहिए, आखिर हमने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है, तुम हमें बता दो हमारी गलती क्या है आखिर। अरे राधा आंटी ध्यान से, वो बहुत खतरनाक है, थोड़ा श्याम हम पीछे हो जाते हैं।
अरे लगता है तुम मुझसे नहीं डरती हो। <laughs>
राधा मेरी बात मानो, ये सब मत करो, उसे और गुस्सा आ जाएगा, तुम पीछे हो जाओ राधा, जाने दो उसे। अरे राधा ये सब क्या कर रही है, छोड़ दो राधा उसे, उसे बात मत करो।
अरे हाँ राधा आंटी मत कीजिए उनसे बात, आ जाइए आप वापस।
अरे तुम लोगों ने मेरा बच्चा मुझसे छीना, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी। मेरा बच्चा मुझे वापस कर दो वरना मैं तुम सबको मार डालूंगी। मेरा बच्चा मुझे दे दो, मेरे बच्चे को, मैं यहाँ से चले जाऊंगी, किसी से मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, बस मुझे मेरा बच्चा दे दो।
अरे तुम कौन से बच्चे की बात कर रही हो, हमने तुम्हारे किसी बच्चे को नहीं लिया है, यहाँ पर तुम्हारा कोई भी बच्चा नहीं है, यहाँ पर बस मेरे बच्चे हैं, समझे? तुम चले जाओ यहाँ से।
अरे ऐसे कैसे चले जाऊं, मुझे मेरा बच्चा दे दो वरना मैं तुम सबको मार डालूंगी, समझे? दे दो मेरा बच्चा।
अरे राधा कहीं ये हमारे श्याम की बात तो नहीं कर रही है, लेकिन ये इसका बच्चा थोड़ी ही ना है, श्याम तो हमारा बेटा है, हम इसे नहीं देंगे।
हाँ श्याम के बाबा मुझे भी यही लग रहा है।
तुम्हें कोई गलत फहमी हुई है, श्याम हमारा बेटा है, वो तुम्हारा बच्चा नहीं है, चले जाओ यहाँ से।
अरे मैं ये सब नहीं जानती हूँ, तुम सब झूठ बोल रहे हो, मुझे मेरा बच्चा दे दो।
ये बोलकर चुड़ैल वहाँ से गायब हो जाती है।
अरे राधा तुमने सुना ना, वो चुड़ैल हमारे बच्चे के पीछे पड़ी है, अब यहाँ से हमें सच में जाना पड़ेगा। चलो चलते हैं यहाँ से, यहाँ पर रुकना खतरे से खाली नहीं है।
हाँ श्याम की बाप सही बोल रही है, चलिए चलते हैं। अरे राधा आंटी आप मेरे घर पे चलिए ना, वहाँ पर हम सेफ रहेंगे, मम्मी भी रहेंगी वहाँ पर।
अरे अरे हाँ सही बोल रही है सोनम। अच्छा ठीक है चलो बच्चों हम चलते हैं, चलो चलते हैं।
हाँ हाँ अंकल चलिए, यहाँ पर मुझे बहुत ही ज्यादा डर लग रहा है, चलिए। और यहाँ पर सभी जल्दी जल्दी सोनम के घर पे जा रहे होते हैं।
अरे राधा जल्दी चलो, कहीं वो चुड़ैल हमें देख ना ले, यहाँ से भागना पड़ेगा हमें।
हाँ हाँ श्याम के पापा चलिए चलते हैं, मेरे बच्चे का सवाल है, जब तक ये चुड़ैल यहाँ से नहीं जाएगी तब तक हम यहाँ पर नहीं आएंगे, चलिए। और यहाँ पर चुड़ैल सभी चीजें खड़ी होकर देख रही होती है।
कहाँ पर जाऊंगी मैं अपने बच्चे को लेने के लिए, वहां पर भी आ जाऊंगी, जाओ यहाँ से।
दोस्तों हमारे आगे की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए और अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। Thank you for watching this video.